jai hind, Vande Mataram, Bharat माता की जय। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे tour of duty की। मैं आपको बताना चाहूँगा कि हाल ही में सीडीएस बिपिन रावत ने एक घोषणा की है, जिसमें कि भारत के आम नागरिक को तीन साल के लिए माँ भारती की सेवा करना, यानी कि indian army में आने का मौका मिलना। वीडियो शुरू करूँ इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं या मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसमें मैं आपको आर्मी में आने के लिए जो एक गाइडेंस होती है वो मैं आपको देता हूँ, आर्मी फिटनेस की बातें आपको मैं बताता हूँ। फ्रेंड्स, आइए वीडियो शुरू करते हैं। टर्म्स ऑफ ड्यूटी यानी कि जो तीन साल का सेवा काल है, जिसको हम इंटर्नशिप भी बोल सकते हैं, उसकी बात करूँ उससे पहले मैं आपको सेना के सेवा काल के बारे में बताता हूँ। आधिकारिक लेवल पे जो सर्विस होती है वो दो टाइप की होती है, एक परमानेंट कमीशन और एक शॉर्ट कर, शॉर्ट सर्विस कमीशन। जो पर, परमानेंट कमीशन होता है वो स्थायी होता है और जो शॉर्ट सर्विस कमीशन होता है ये इसका जो कार्यकाल होता है वो दस साल का होता है। अब बात करते हैं हम अन्य पद की, जो ओ आर रैंक है, जवान्स हैं या जूनियर कमीशन ऑफिसर्स जो होते हैं, जे सी ओज, इनका क्या होता है, इनका जो सर्विस होती है, इनके प्रमोशन और एक रैंक वाइज जो होती है इनकी, इस जैसे एक जवान की सत्रह साल, एक नायक की बाईस साल और हवलदार की ट्वेंटी फोर, ऐसे ही नायक सूबेदार की ट्वेंटी एट, सूबेदार की थर्टी, ये इनकी कलर सर्विस होती है। तो अब इस चीज़ में क्या होता है कि आपको अगर ये सर्विस पूरी करते हैं तो आपको, आप कम्यूट के, आप ग्रेजुएटी के और आप पेंशन के हकदार हो जाते हैं। तो जो ये टर्म्स ऑफ ड्यूटी है, इसके बारे में जो ये, ये जो टॉपिक लिया गया है ये अंतर्राष्ट्रीय स्तर से लिया गया हुआ है। कि आप जानते हैं कि आज वर्ल्ड लेवल पे भी बहुत सारी कंट्री हैं जिनमें प्रत्येक नागरिक को उस देश की आर्मी में अपनी सेवाएँ देनी होती है। जैसे कि स्विट्ज़रलैंड है, इसराइल है, चाइना है, बहुत सारे देश हैं जहाँ पे आम नागरिक भी सेना के साथ में जुड़ के अपनी सेवाएँ देते हैं। तो इसी को मद्देनज़र रखते हुए भी भारत में इस प्रक्रिया की शुरुआत हो सकती है। अभी तक कोई ऑफिशियल इसके बारे में पूर्ण जानकारी मिली नहीं है, लेकिन जितने भी मतलब समाचार एजेंसियों के थ्रू जानकारी मिली है तो उसमें सेना के प्रवक्ता हैं कर्नल मुकुल आनंद, तो उन्होंने बताया है कि शुरुआती चरण में सौ अफसर और एक हज़ार अन्य पद को इस प्रक्रिया में भर्ती किया जाएगा। एक ट्रायल बेस पे होगा ये। और साथ ही साथ उन्होंने ये भी बताया है कि जो इसकी चयन प्रक्रिया रहेगी उसमें किसी प्रकार की कोई ढिलाई नहीं होगी। यानी कि जैसे आप सेना में आने के लिए जो एक नॉर्मल रिक्रूटमेंट प्रक्रिया होती है, सेम वही प्रोसेस इसमें भी रहेगा। लेकिन एक अच्छा बेनिफिट ये है, ये चीज़ सक्सेस हो जाती है तो, तो ज़ाहिर सी बात है कि ये प्रत्येक नागरिक के लिए एक बहुत गर्व की बात होगी। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को भारतीय सेना में नौकरी करने का अनुभव प्राप्त होगा और माँ भारती की सेवा करने का उनको मौका मिलेगा। अब आपके दिमाग में ये चल रहा होगा कि 12 लाख भारतीय फौज वाली भारतीय सेना को आखिर मतलब ये तीन साल के लिए शॉर्ट टर्म्स ड्यूटी की ज़रूरत क्या पड़ेगी। इसको बोलते हैं टी ओ डी यानी कि terms of duty three years की। इसको आप इंटर्नशिप भी कह सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज इस चीज़ से इनकार नहीं किया जा सकता कि हमारे देश में आज बेरोज़गारी एक बहुत बड़ा अभिशाप भी है। और दूसरा, इस बात से भी इनकार नहीं किया जा सकता कि आज भारत में राष्ट्रवाद की एक गजब की लहर है। तो इसका एक प्रत्येक नागरिक को फ़ायदा वो किस प्रकार हो सकता है? वो ऐसे ही हो सकता है कि एक शॉर्ट सर्विस दे दी जाए। इससे ये फ़ायदा होगा कि आर्मी के ऊपर में भी आर्थिक लोड नहीं पड़ेगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को भारतीय सेना में नौकरी करने का आ, मौका मिलेगा। और वो किस प्रकार होगा, हम ये समझते हैं, जैसे कि क्या होता है कि एक जो सैनिक होता है या जो एक अधिकारी होता है, वो रिटायरमेंट जाता है तो उसको बहुत सारा चीज़, एक ग्रेजुएटी का एक राशि देनी पड़ती है और उसको पेंशन देनी पड़ती है। तो एक देश के ऊपर में क्या होता है, बहुत ज़्यादा एक आर्थिक लोड पड़ता है। तो इस तीन साल की जो टर्म्स ऑफ़ ड्यूटी है, इसका फ़ायदा ये रहेगा कि लोगों को क्या है, इसमें पेंशन भी नहीं मिलेगी और ग्रेजुएटी भी नहीं मिलेगी, लेकिन फ़ायदा ये मिलेगा कि उनको अनुभव मिलेगा। और जो उनका वो तीन साल आर्मी में करने का जो अनुभव है, उसका फ़ायदा वो नेक्स्ट मतलब आफ्टर जो उनकी तीन साल की सर्विस है, उसके बाद वो अपने सेकंड फ़ील्ड में उनको उस चीज़ का फ़ायदा मिलेगा। तो एक बहुत अच्छी बात है और एक बहुत अच्छा कदम है। और अगर ये चीज़ सक्सेस हो जाती है तो बहुत हम निहायत ही मतलब इससे हमारे देश को बहुत फ़ायदा होगा। और युवा, खासकर युवा वर्ग को जो आज बेरोज़गारी की समस्या से जूझ रहे हैं और उनको भी जो जिनमें देशभक्ति करने का एक जुनून है, भले वो अच्छे आर्थिक हालात के लोग हों और या बहुत संपन्न लोग हों, आज इस चीज़ से इनकार नहीं किया जा सकता कि भारत का जो नागरिक है उसमें राष्ट्रवाद और ये चीज़ तो लहर कूट कूट के भरी हुई है। फ्रेंड्स, अभी इस टॉपिक पे कोई ज़्यादा जानकारी अभी डिटेल से आई नहीं है और इसके बारे में C D S chief of defence staff general Bipin Rawat ने बात बताई थी। अभी जैसे ही इसका कोई ऑफिशियल notification आएगा या कोई इसके बारे में एक पूर्ण जानकारी आएगी, मैं आप लोगों को ज़रूर इसके बारे में सूचित और अपने चैनल के माध्यम से आप लोगों को इसके बारे में अवगत कराऊंगा। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें। jai hind।